दूसरे लॉकडाउन पहली चरण बीतने के साथ ही लॉकडाउन टू का द्वितीय चरण झारखंड में प्रारंभ हो गया है। झारखंड सरकार ने प्रथम चरण में एक सप्ताह के लिए रात्रि आठ बजे से सुबह छह बजे तक विशेष आंशिक लॉकडाउन लागू की थी। कोरोना संक्रमण के आए दिन बढ़ोतरी होने के बाद झारखंड सरकार ने नए विधि व्यवस्था के साथ इसे 6 मई तक अग्रसारित कर दिया है। इसका आज दूसरा दिन लागू है। मद्देनजर जिला प्रशासन ने भी सख्ती करना प्रारंभ कर दिया है। जिले भर में सरकार की नई गाइडलाइन बताई जा रही है और दो बजे के बाद आवश्यक सेवा छोड़कर सारी गतिविधियां बंद करने का ऐलान किया गया है। पाकुड़ की यदि बात करें तो जिला प्रशासन की ओर से संपूर्ण नगर क्षेत्र में माइकिंग कर आम लोगों को जानकारी दी गई। लॉकडाउन की अवधि 6 मई तक बढ़ा दी गई है। इस दौरान आवश्यक सेवाओं को छोड़कर सभी सेवाएं बंद रहेंगी। दुकान सुबह छह बजे से दो बजे तक ही खुला रहेगा। होटल और रेस्टोरेंट में कोई भी बैठा करके भोजन नहीं कराएंगे, केवल पार्सल सेवाएं ही जारी रहेंगी। दवा की दुकानें खुली रहेंगी। कहीं भी लोगों को भीड़ भाड़ इकट्ठी न करने की सलाह दी गई। इसके साथ ही बताया गया कि जब भी सामान खरीदें, दो गज की दूरी बनाए रखें और किसी भी स्थान पर पांच व्यक्ति से अधिक न जाएं। किसी भी धार्मिक स्थल पर केवल पुजारी ही पूजा करेंगे, अन्य व्यक्ति को जाना मना है। पूरे जिले में धारा एक लागू है। इसका उल्लंघन करने पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। यदि जरूरी ना हो तो घर से बाहर ना निकलें। ऐसा करने पर उन पर दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। यदि वह मास्क नहीं लगाते हैं तो उन पर जुर्माना किया जाएगा। इस दौरान अनावश्यक रूप से खुले कई दुकानों को प्रशासन ने बंद कराया और सख्त हिदायत दी। कई दुकानों को सील किया गया और स्पष्ट बताया गया कि दूसरी बार गलती के लिए कोई गुंजाइश नहीं है। मालूम हो कि पाकुड़ कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए पहले से ही सतर्क है। इतना अलर्ट कि रविवार के दिन यहां आप चाय भी खोजकर प्राप्त नहीं कर सकते हैं, जो संपूर्ण भारतवर्ष का एक उदाहरण है। ऐसा स्वतः स्फूर्त बंद झारखंड तो क्या भारतवर्ष में नहीं देख सकेंगे। Bureau report, V Time News, Pakur.